How to fix Phonix browser app not working and not opening problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है फोनिक्स ब्राउज़र अकाउंट प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों इस ऐप के अंदर पे ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आ जाते हैं तो इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। जब भी दोस्तों इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम होता है तो ऐप काफ़ी लैग कर जाते हैं, साथ ही साथ मोबाइल को भी इम्पेक्ट होते हैं उसका, ठीक है। तो इसको फिक्स करना बहुत ही ज़रूरी है। और ऐसा क्यों होता है दोस्तों, क्योंकि कभी-कभार ऐप में बग्स आ जाते हैं, कभी-कभार ऐप डेटा क्रश करते हैं एक दूसरे से या फिर मोबाइल सॉफ्टवेयर से, ठीक है, या फिर ऐप डेटा करप्टेड हो जाने की वजह से ऐसा ऐप मिसबिहेव करते हैं। तो इसको कैसे फिक्स किया जाता है इसका सॉल्यूशन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर पे। दोस्तों सॉल्यूशन मैं आपको कम से कम पाँच छः छः सॉल्यूशन बताऊंगा जिसके मदद से आप इसको फिक्स कर पाओगे, ठीक है। चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप एक बार मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखें। कई बार छोटा जो प्रॉब्लम्स रहते हैं, छोटा छोटा प्रॉब्लम्स, वो रिस्टार्ट से फिक्स हो जाते हैं। लेकिन मान लीजिए आपको प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है रिस्टार्ट के बाद भी, तो आप जाइए प्ले स्टोर में सर्च कीजिए फोनिक्स ब्राउज़र, ठीक है। यहाँ पर आपको सर्च करना होगा P H O N I X Phonix browser and then browser को अपडेट कीजिए। अपडेट करने से आपका ऐप डेटा क्रश प्रॉब्लम हो गया, ऐप डेटा करप्टेड प्रॉब्लम हो गया, ठीक है, ऐप के रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम वगैरह है वो अपडेट से फिक्स हो जाएगा। तो मेक श्योर एक बार अपडेट करें एंड देन मोबाइल को रिस्टार्ट करके चेक करके देखिए। अगर दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अपडेट के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो फिर आपको जाना है नेक्स्ट सॉल्यूशन पे। नेक्स्ट आपको क्या करना है, सेटिंग पर जाना होगा, ठीक है। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कीजिए और नीचे पे ऐप एंड नोटिफिकेशन पे जाए। यहाँ पर जाने के बाद आपको ओपन करना है आपका फोनिक्स ब्राउज़र, ठीक है। तो फोनिक्स ब्राउज़र जो है उसको सर्च कर लीजिएगा। तो ये, आ, यहाँ पे आ चुका है। फोर्स स्टॉप करके ओके कीजिए and then storage and cache पर जाए, क्लियर स्टोरेज ओके कर दीजिएगा और उसके बाद बैक कीजिए। परमिशंस पे जाइए, सारे परमिशंस अलाउ कीजिए, ठीक है, सारे परमिशंस अलाउ कीजिए और परमिशंस अलाउ करने के बाद आप यहाँ पर ओके सो यहाँ पे परमिशंस अभी अलाउ होना बाकी है। तो सारे परमिशन मैंने अलाउ कर दिया है। नेक्स्ट पे आपको मोबाइल डाटा एंड वाईफाई पे जाना है और बैकग्राउंड डेटा ऑन करना है। साथ ही साथ में आपका डेटा एक्सेस वगैरह चेक कर लीजिए। ये सब दोस्तों आपका एक्सेस रहना चाहिए मोबाइल डेटा का। उसके बाद आप मोबाइल को रिस्टार्ट करके फोनिक्स ब्राउज़र को चलाइए और एक बार देखिए, सॉल्व हो चुका होगा आपका प्रॉब्लम। ठीक है, अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो दोस्तों अच्छी बात है, लेकिन मान लीजिए बाई एनी चांस अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो फिर क्या करना है। तो दोस्तों आपको जो है प्ले स्टोर पे जाना है, ऐप को सर्च करना है और ऐप को अनइंस्टॉल कर देना है। ठीक है, ऐप अनइंस्टॉल करना है। ऐप अनइंस्टॉल करने के बाद आप बैक कीजिए, उसके बाद जाइए मोबाइल सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन करके अबाउट फ़ोन पर जाके या फिर सिस्टम पर जाके आप अपने सिस्टम को अपडेट कीजिए। सिस्टम अपडेट करने के बाद दोस्तों आप जो है प्ले स्टोर पर जाए, री इंस्टॉल कीजिए आपका ऐप को। ऐप री इंस्टॉल करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो ये कंप्लीट ट्रबल शूट का प्रोसेस जो है इसको फॉलो कीजिएगा और इस तरीके से आपका Phonix browser app problem fix हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.